कोई भी काम करने से पहले सबसे पहले प्रार्थना से शुरुआत होती है। तीन बार ओम का उच्चारण। ओ संगच्छ धमे संबद्धमे स ओम नानसी जानताम। देवा भागम यथा पूर्वे संजानाना उपासते। हम सभी साथ मिलकर चलें, प्रेम से मिलकर बोलें और भाईचारे से रहें, अपने पूर्वजों के द्वारा बताए हुए कर्तव्यों का निर्वहन करें। अब माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी, देश के प्रधानमंत्री जी ने योग संदेश में जो कहा है वो मैं आपको बता रहा हूँ। ये 21 जून 2020 को छठा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जा रहा है, जिसमें विश्व भर के योग प्रेमियों को प्रधानमंत्री जी का नमस्कार। योग भारत के ऋषि मुनियों द्वारा विश्व को दिया गया एक अनमोल उपहार है। श्रीमद् भागवत गीता में कहा गया है, समत्व योग उच्चते, अर्थात समभाग ही योग कहलाता है। योग सिर्फ आसन नहीं है, बल्कि यह बिना किसी खर्च के फिटनेस और वेलनेस की गारंटी भी देता है। योग प्रातःकाल में की जाने वाली क्रिया मात्र नहीं है, बल्कि यह रोजमर्रा के कार्यों को दक्षता और पूरी सतर्कता के साथ करने की शक्ति भी है। योग से निरोग होने का मार्ग योग है। योग हमारी सोच, कार्य, ज्ञान और समर्पण को बल देता है और हम बेहतर इंसान बनते चले जाते हैं। योग से हम न केवल स्वयं को अच्छे से जान पाते हैं, अपितु यह दूसरों को समझाने में भी मदद करता है। जब हम स्वयं को समझते हैं तो हम समाज के साथ एक रचनात्मक जुड़ाव बना लेते हैं। योग हमें अपने परिवार, अपने समाज, पशु पक्षियों और समस्त संसार के साथ एक सूत्र में जुड़े होने की अनुभूति देता है। योग इस प्रकार योग मैं से हम की अनोखी यात्रा है। आज व्यक्ति आधुनिक जीवन शैली से उपजी समस्याओं से ग्रस्त है, जैसे तनाव, अवसाद, डिप्रेशन, मधुमेह, उच्च रक्तचाप जैसी बीमारियां धीरे धीरे व्यक्ति को मार रही है। योग इन सभी बीमारियों का समाधान देते हुए मन, शक्ति और बुद्धि को संतुलित कर व्यक्ति के अंतर्द्वंद और तनाव को खत्म कर आनंद देता है। योग तनाव से मुक्ति पाने में और मन को प्रसन्न व शांत रखने में अत्यंत मददगार है। दिन भर की थकान के बाद पानी से हाथ मुंह धोने से जैसी ताजगी मिलती है, उसी तरह आपाधापी के बीच थोड़ा सा प्राणायाम या कुछ देर श्वासन हमें आराम और ऊर्जा देता है। योग उम्र, लिंग, जाति, पंथ, धर्म, राष्ट्र के बंधन और सीमाओं से परे है। योग किसी में भेद नहीं करता, बल्कि यह तो बस अभ्यास करने की इच्छा शक्ति चाहता है। अतिरेक के बीच संयम और संतुलन है योग। दिमागी तनाव के बीच मन की शक्ति है योग। विचलित करने वाले क्षणों से निकलकर ध्यान और एकाग्रता को बढ़ाता है योग। निराशा और भय के बीच योग आशा, शक्ति और श्वास है। योग मन को शांति देता है। वे लोग जिनके मन में शांति है वह दूसरों को भी शांति देते हैं। इस प्रकार के लोग सौहार्दपूर्ण राष्ट्र का निर्माण करते हैं और ऐसे राष्ट्र सौहार्द से परिपूर्ण विश्व का निर्माण करते हैं। मुझे खुशी है कि योग की लोकप्रिय प्रियता वैश्विक स्तर पर बढ़ रही है। आज जब अधिकाधिक लोग योग को अपने जीवन का अहम हिस्सा बना चुके हैं, यो तो योग शिक्षकों की मांग भी बढ़ रही है। हमारी अगली चुनौती प्रशिक्षित योग शिक्षकों को तैयार करना है, जो योग के प्रति लगाव और उत्साह को सकारात्मक दिशा दें और विशेष रूप से युवाओं को इसके लिए प्रोत्साहित कर सकें। आप सभी योग प्रेमियों को मेरी शुभकामनाएं। ओम जी।